जिले का एक ऐसा युवक जिन्होंने कभी घर-घर जाकर बच्चों को पढ़ाने का काम करते थे, लेकिन इससे उनके घरों की स्थिति में सुधार नहीं आया, जिसके बाद जिले के सोनबरसा प्रखंड के रहने वाले आशीष कुमार ने कृषि के विभिन्न सेक्टर में कदम रखा और अपना किस्मत आजमाया, लेकिन उसमें भी उन्हें असफलता मिली। फिर क्या था, आशीष कुमार काफी निराश हो गए और अपने आप को कोसने लगे। इस बीच उनकी मुलाकात जिले के बनगांव के रहने वाले टुन्ना मिश्रा से हुई। फिर उन्होंने मत्स्य पालन को लेकर जानकारी दी और उनके बारे में बताया गया। उन्हें शहर से बाहर ट्रेनिंग के लिए भी ले जाया गया। ट्रेनिंग मिलने के बाद उन्होंने मत्स्य पालन से जुड़ी जानकारी हासिल की। फिर उन्होंने इसकी शुरुआत की। आज आशीष के पीछे 90 से अधिक ऐसे किसान हैं जो मत्स्य पालन कर रहे हैं। आशीष कुमार उसे बीज उपलब्ध करा रहे हैं। आपको बता दें कि आशीष कुमार को बेस्ट फिश फार्मर का भी अवार्ड मिल चुका है। आशीष कुमार की कमाई की अगर बात करें तो उन्हें लगभग दो लाख रुपए महीने हो जाती है। आशीष कुमार मछली का बीज तैयार कर आसपास के कई जिलों में सप्लाई करते हैं। उनका कहना है कि आने वाले समय में बंगाल और आंध्र प्रदेश से मछली के बीज की निर्भरता को खत्म कर देंगे।
दो हज़ार दो हज़ार दस से हमारा संघर्ष शुरू हुआ। दो हज़ार दस, ग्यारह, बारह ट्यूशन पढ़ाते थे और डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में कोशिश करते थे कि हमारा इकोनॉमिकल ग्रोथ हो और इसके लिए ऑलमोस्ट दस नुस्खे हमने अपनाए डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में। उसके बाद गाँव आ गए क्योंकि बाहर में अकोमोडेशन या बाहर में जो भी मतलब अफोर्डेबल प्राइस हम नहीं कर पा रहे थे। हमारे पिताजी एक किसान हैं। हमारे घर में ज़मीन है, लेकिन कैश फ्लो नहीं है। उस टाइम दो हज़ार दस, दो हज़ार ग्यारह में कैश फ्लो नहीं था, जिसकी वजह से हम खुद रोज़गार की तलाश में या तो बाहर या फिर गाँव के अंदर मतलब मानसिक रूप से चिंतन करना शुरू कर दिए। 2013 तक हम ट्यूशन से ही काम चलाए, लेकिन उससे हमारा भविष्य बहुत बेहतर नहीं हो पाता। तो फिर एग्रीकल्चर सेक्टर में अन्य अन्य ऑफिस भी जाना शुरू किए, जहाँ पे हमारी मुलाकात दो लोगों से हुई। एक टुन्ना मिश्रा, जिनका पूरा नाम भावीनाथ मिश्रा है, एक पवन कुमार पासवान, उस जो उस समय असिस्टेंट डायरेक्टर बिहार fisheries के असिस्टेंट डायरेक्टर थे। तो उनके सलाह से हम टुन्ना मिश्रा जो हैं, टुन्ना अंकल, उनके साथ सीफरी बैरकपुर गए ट्रेनिंग के लिए। कुछ पता नहीं था कि क्या करने जा रहे हैं, बस ऐसे ही चले गए। तो वहाँ fisheries का एक अच्छा रिसर्च सेंटर है, ये बाद में पता चला कि वो एशिया का सबसे पहला रिसर्च सेंटर है। और वहाँ पे बहुत सारे लोगों से हमारी मुलाकात हुई, मतलब नीचे निचले स्टाफ से लेके ए प्लस ग्रेड के साइंटिस्ट तक से, जिनमें B K Behera, doctor Aparna Roy, doctor B K Behera, Raju sir, इन सभी से मुलाकात होने के बाद उन लोगों ने हमें मछली के लिए सिर्फ प्रेरित नहीं किया, उन लोगों ने मतलब एक बड़ा सा डायग्राम दिखाया कि इतने बड़े ब्लूप्रिंट पे तुम काम कर सकते हो। छोटा अट्ठारह हज़ार के कैपिटल से हमारा काम शुरू हुआ। अठारह हज़ार से पचास हज़ार पे आए, फिर पचास हज़ार से पचहत्तर, पचहत्तर से एक लाख। कंस्ट्रक्शन भी बहुत बड़ा इशू था, पिताजी बहुत बड़े इशू थे, क्योंकि पिताजी ज़मींदार फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो उनका कहना था कि मछली के अलावा ही कुछ करना है, मछली नहीं करना है। और कार्यालय से लोग आते थे या टूना अंकल आते थे, तो उन लोगों को से हमको परहेज़ में रखा जाता था कि मछली के अलावा कुछ सोचो, मछली नहीं करना है। फिर हम गांव छोड़ दिए, गांव छोड़ दिए, लोगों के यहाँ मजदूरी किए। और ये बताने में हमको शर्म नहीं लग रहा है, अच्छा लग रहा है। बहुत लोगों के यहाँ काम किए, बड़े बड़े फार्म पे जाके काम किए। तो <clears throat> उससे दो फ़ायदा हुआ। पहला कि हमारा समय जो फ्रस्ट्रेशन में बीतना था वो नहीं बीत के कार्यशैली में बीता, जिससे हमको बहुत ज़्यादा अनुभव हुआ। अनुभव हुआ, हम सैलरी नहीं लेते थे, ये मुख्य बात है कि हम पाँच, चार से पाँच साल जिनके यहाँ भी काम किए, पाँच फार्मर के यहाँ काम किए, हम किसी से सैलरी नहीं लेते थे, किसी से पे नहीं लेते थे, किसी से एकोमोडेशन नहीं लेते थे, मतलब खाना भी हम खुद अपने पैकेट से ही खाते थे। वो आ, मतलब किसी किसी सेक्टर से हम निकालते थे, जैसे टूना अंकल आ, कहीं से मदद करते थे। बहुत ऐसा चीज़ है जिससे सब्सिडी मिलता है, किसानों को सब्सिडी मिलता है, तो उन सभी पैसे से हमारा काम चलता था। फिर जो यहाँ से हमारा पूंजी निकल के लगभग आपको बताया हमने एक लाख रुपया कमा के, वो एक लाख रुपए से हम तीन साल काम चलाए। लेकिन शिक्षा हासिल किए कि कैसे बीज उत्पादन करना है, कैसे मछली उत्पादन करना है। बीज के सेक्टर में मेरा कोई इंटरेस्ट भी नहीं था पहले, अभी तो मेरा बीज मुख्य काम बीज का ही है। और गांव में कंस्ट्रक्शन वर्ल्ड बैंक के माध्यम से, वर्ल्ड बैंक से सहायता मिला और थोड़ा बहुत काम यहाँ गांव में शुरू किए। जब गांव में काम शुरू किए तो फिर से इशू आया पूंजी का। पिताजी पूंजी आज तक नहीं दिए हमको, उम्मीद भी नहीं है हमको कि ये पैसा घर से मिले।
तो बीज के लिए दिलीप सर हैं एक, अभी असिस्टेंट डायरेक्टर हैं असिस्टेंट डायरेक्टर हैं fisheries में। उनके छोटे भाई हैं विपिन सर। विपिन सर से सहायता मिला बीज के लिए। वो बीज से सहायता किए, टूना अंकल हमको दाना से सहायता किए और आज भी कर रहे हैं, आज भी उनका बकाया मेरे ऊपर है। तो इस तरह से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस रास्ते में हमको सपोर्ट किए, कोऑपरेट किए, जहाँ हम टूट रहे थे वहाँ हमको खड़ा करने का प्रयास किए, क्योंकि उन लोगों को भी लगता था कि यह लड़का बेहतर कर पाएगा।
अभी आप कितने इसमें कर रहे हैं?
आ, अभी हम अठहत्तर एकड़ को फार्मिंग करवा रहे हैं अपने बीज से, दाना से, दवाई से सपोर्ट कर रहे हैं और उस अठहत्तरों एकड़ ज़मीन को बीज हम ही सप्लाई करते हैं, मेडिकल असिस्टेंट देते हैं। बहुत कुछ नॉलेज नहीं है पर हमारे जो सीनियर हैं, जो साइंटिस्ट वगैरह हैं, उनसे सपोर्ट लेकर के हम अपने फार्मर्स को
कितने किसान आपके अंदर में अभी सहयोग लिए हुए हैं?
अभी लगभग बिरानवे किसान हैं जिनको पाँच कट्ठा भी है, किन्हीं को एक एकड़ भी है, किन्हीं को बारह कट्ठा भी है, किसी को दो कट्ठा भी है।
हम्म।
तो सत्तर अठहत्तर एकड़ के बीच में फार्मिंग हो रही है जिसमें बिरानवे किसान हैं हमारे पास।
अभी आप
अर्निंग का क्या बताएं आपको, हिसाब हम कभी लिखे नहीं, क्योंकि हिसाब लिखने के लिए बहुत बड़ा अमाउंट चाहिए।
हाँ।
जब तक बड़ा अमाउंट कमाएंगे नहीं तब तक हिसाब लिखेंगे नहीं। ये मेरे जीवन का एक मतलब क्या कहिए,
फिर भी पहले से बेटर आपको।
हाँ, एक दो लाख तीन लाख तक आराम से कमा रहे हैं और सिर्फ कमा नहीं रहे हैं, बहुत बेहतर लाइफ जी रहे हैं।
हम्म।
लाइफ में जो कुछ भी आप सोच सकते हैं वो सब पा रहे हैं। पहले अब आप ऐसे समझिए कि जिसके पास पार्ले जी खाने का पैसा नहीं है और वो थोड़ा सा मेहनत करके मीट चावल खा रहा है तो वो कैसा फील कर सकता है, बस आप समझिए कि मैं वैसा फील कर रहा हूँ। आज नाइन्टी डेज़ में हमारा मछली किलो हो रहा है और अगले नेक्स्ट सीज़न में हम लोग फिफ्टी डेज़ पे उसको ले आएंगे।
भी मिला आपको?
हाँ, एक अवार्ड मिला है CIFRI Barrackpore, Central Inland Fisheries Research Institute Barrackpore Calcutta से बेस्ट फिश फार्मर्स अवार्ड मिला है 2018 में।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम आशीष कुमार है।
मैं प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी का मेंबर हूँ और इस लड़का <clears throat> की आर्थिक तंगी इसके शरीर से भेष से नज़र आ रहा था, जिसे देख करके मैं इसे चूँकि मैं पूर्व से मछली पालन में देखा हुआ था, मैं मुझे मुनाफा, तो मैंने सोचा कि इसकी तंगी की एक ही इलाज है, अगर मत्स्य पालन के क्षेत्र में इसको जोर दिया जाए तो ये आगे बढ़ सकता है। इसके टैलेंट को देख करके हम इसे बैरकपुर के लिए प्रेरित किया और वहाँ ट्रेनिंग में ले गए अपने साथ।
और ट्रेनिंग करके जब आया तो इसमें वो गुण देखा गया और वो धीरे धीरे डेवलप हुआ। बीच बीच में हम इसको कोऑपरेट करते रहे और ये अभी बहुत ही आगे बढ़ने वाला है। इसका चूँकि जो स्थिति है उस हिसाब से बैरकपुर के साइंटिस्ट लोग भी इसको बेस्ट फार्मर अवार्ड इनके टैलेंट पर ही दिया गया है।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम हुआ टुन्ना मिश्रा बन।